क्या आप भी एक WhatsApp यूजर हैं? अगर आप WhatsApp इस्तेमाल करते हैं तो WhatsApp के अंदर एक नया अपडेट आ चुका है privacy को लेकर। इसमें नया अपडेट क्या आया हुआ है तो सबसे पहले अपने WhatsApp को आप अपडेट करेंगे, प्ले स्टोर में जाएंगे, वहां पर आप सर्च करेंगे WhatsApp और अपने WhatsApp को सबसे पहले आप अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद WhatsApp ओपन करेंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक अपडेट देखने को मिलेगा कि आपका जो privacy है वो आपका सेटिंग आपके होम पेज पर देखने को मिल चुका है। पहले क्या था कि आपका जो privacy setting था वो आपके अकाउंट में मिल जाता था, आप अकाउंट पर क्लिक करते थे, यहाँ पर आपको एक privacy मिल जाता था और यहाँ से अपने अकाउंट का privacy आप मेंटेन करते थे, यानी कि मैनेज करते थे। अब दोस्तों क्या होगा कि आप यहाँ पर नहीं आएंगे, यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर आप नहीं जाएंगे, अकाउंट पर क्लिक करके आपको privacy नहीं मिलेगा। अब आपको इसके होम पेज पर ही privacy का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। यहीं से अपने WhatsApp का privacy आप मैनेज कर पाएंगे। अब इसे मैनेज कैसे करते हैं तो वो भी आपको इस वीडियो के अंदर सिखा ही देते हैं कि आखिरकार privacy को मैनेज कैसे किया जाता है, कैसे आप अपने WhatsApp की privacy को आप मैनेज करेंगे। मैनेज करने का मतलब होता है कि अपने WhatsApp का last seen online status किसे दिखाना चाहते हैं, किसे नहीं दिखाना चाहते हैं। उसके बाद अपना प्रोफाइल किसे दिखाना चाहते हैं, अपना About किसे दिखाना चाहते हैं, अपना स्टेटस किसे दिखाना चाहते हैं। और अगर आप रीड रिसिप्ट सेटिंग को चालू कर देंगे तो इस सेटिंग का काम ये होता है कि अगर आप सामने वाले का मैसेज रीड भी कर लेते हैं तो उसे ब्लू टोके शो नहीं होगा। तो अगर आप इस सेटिंग को चालू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मिल जाएगा डिफॉल्ट मैसेज टाइमर, यानी कि आपको डिसअपेयरिंग मैसेजेस सेटिंग यहीं पर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ग्रुप्स का सेटिंग मिलेगा, live location का मिलेगा, ब्लॉक कॉन्टेक्ट का मिलेगा और फिंगरप्रिंट का भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात करेंगे, सबसे आपको पहला मिलेगा last seen एंड ऑनलाइन। इस पर क्लिक करके सबसे पहले मिलेगा who can see last seen. अगर आप किसी को अपना last seen नहीं दिखाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर नोबडी करेंगे। अगर आप सारे लोगों को दिखाना चाहते हैं अपना last seen कि आपने पिछली बार अपना WhatsApp कब आपने ओपन किया तो सामने वाले को आपका last seen देखने को मिले तो आप यहाँ पर एवरीवन कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ अपने कॉन्टेस्ट नंबर को दिखाना चाहते हैं तो माई कॉन्टेस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं नहीं सिर्फ हम इसे चूज़ करना चाहते हैं, जैसे सिर्फ अपने एक फ्रेंड को दिखाना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे सेकेंड यानी कि थर्ड वाले ऑप्शन पर, और यहाँ से आप जिसे जिसे चूज़ करेंगे उसे ही आपका last seen सिर्फ देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से चूज़ करेंगे, यहाँ से राइट कर देंगे तो आपका last seen सिर्फ इन लोगों को देखने को मिलेगा। नहीं तो आप हाइड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप छुपा सकते हैं, तो किसी को भी देखने को नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पर माई कॉन्टेस्ट कर लेते हैं, हमारे सारे कॉन्टेस्ट को देखने को मिले। उसके बाद यहाँ पर एक सेटिंग मिल जाता है आपको who can see when I am online, यानी कि आप ऑनलाइन आते हैं तो ऑनलाइन का स्टेटस किसे किसे देखने को मिले कि आप ऑनलाइन आ चुके हैं, तो आप यहाँ पर चूज करेंगे, एवरीवन करेंगे तो सारे लोगों को देखने को मिलेगा। सेम एज last seen करेंगे तो आपका पुराना वाला last seen सारे लोगों को शो होगा, ऑनलाइन नहीं शो होगा।
तो हम यहाँ पर ये सेकेंड ऑप्शन चूज करके रखते हैं, क्योंकि हम अगर ऑनलाइन आए तो सामने वाले को पता न चले। हम यहाँ से बैक आ जाएंगे। इतना काम करने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा प्रोफाइल मैनेज करने का, यानी कि अपनी प्रोफाइल फोटो किसे दिखाना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाएंगे। सबसे पहले एवरीवन यानी कि सारे लोगों को, माई कॉन्टेस्ट यानी कि जो आपके कॉन्टेस्ट में सेव हैं सिर्फ उनको। यहाँ पर आपको मिलेगा थर्ड ऑप्शन यानी कि वही जिसे जिसे दिखाना चाहते हैं, तो इस पर क्लिक करके यहाँ से चूज करेंगे कि किसे अपना प्रोफाइल डीपी दिखाना चाहते हैं, तो यहाँ से चूज करेंगे, यहाँ से राइट करेंगे तो सिर्फ उन्हें ही देखने को मिलेगा। अगर आप नोबडी करेंगे तो किसी को भी देखने को नहीं मिलेगा। तो हम यहाँ पर कॉन्टेस्ट पर सेव करके रखते हैं कि हमारे सारे कॉन्टेस्ट को सिर्फ हमारा डीपी देखने को मिले। उसके बाद यहाँ पर मिलेगा About, कि आपका About कौन-कौन देख सकता है, वही सारे फीचर हैं। आप इसे भी अपने हिसाब से मैनेज कर लेंगे कि आपका About किसे किसे देखने को मिलना चाहिए। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाएंगे, स्टेटस पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे इसमें आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। इसमें आपको मिलेगा सबसे पहले माई कॉन्टेस्ट, यानी कि आपका जो स्टेटस है, जो आप स्टेटस लगाते हैं वो किसे मिले देखने को। तो आप माई कॉन्टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सारे कॉन्टेस्ट वाले देख पाएंगे जो आपके फ़ोन में जिनका जिनका नंबर सेव होगा। अगर आप यहाँ पर सेकेंड ऑप्शन चूज करेंगे तो इसका मतलब ये होता है कि जिसे जिसे आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे सिर्फ उन्हें ही आपका स्टेटस दिखाई नहीं देगा, यानी कि हाइड स्टेटस फ्रॉम, जिसे जिसे आप छुपाना चाहते हैं तो यहाँ से छुपा देंगे और इनको आपका स्टेटस शो नहीं करेगा, राइट कर देंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम सिर्फ एक लोग को दिखाना चाहते हैं, जैसे आपके पास गर्लफ्रेंड है, सिर्फ अपना स्टेटस अपनी गर्लफ्रेंड को दिखाना चाहते हैं, तो इस पर क्लिक करके सिर्फ उसका यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना एक को। इस तरीके से आप यहाँ पर सिर्फ एक को सेट करेंगे और यहाँ पर राइट करेंगे तो जो आपका स्टेटस होगा सिर्फ एक को देखने को मिलेगा जिसे आपने चूज किया है। तो हम यहाँ पर कॉन्टेस्ट पर क्लिक करके रखते हैं हमेशा, तो इस पर क्लिक करके रखेंगे, यहाँ से बैक आ जाएंगे। तो अब हमारा यहाँ पर सेटिंग अपडेट हो जाएगा, हमारा WhatsApp स्टेटस सिर्फ हमारे कॉन्टेस्ट लोगों को देखने को मिलेगा। इसी तरीके से यह सेटिंग होता है। अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देंगे तो इस सेटिंग का मतलब ये होता है कि अगर आप इस सेटिंग को आपने बंद कर दिया है तो सामने वाले का मैसेज अगर आपने रीड कर लिया यानी कि देख भी लिया है तो सामने वाले को ब्लू टिक देखने को नहीं मिलेगा, ग्रीन टिक शो नहीं होगा, उसे नहीं पता चलेगा कि आपने उसके मैसेज को रीड कर लिया है। तो चाहो तो आप इस सेटिंग को बंद कर सकते हैं, इस सेटिंग को वहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं जहां पर अपने दोस्तों के साथ थोड़ा सा फ्रैंक करना चाहते हैं या उन्हें चौंकाना चाहते हैं और उनका मैसेज आप देख लेना चाहते हैं और आप सोचते हैं कि उन्हें ना पता चले, तो वहां पर आप इस सेटिंग का यूज कर सकते हैं। उसके बाद मिल जाता है डिस्प्लेरिंग मैसेज, यानी कि इसमें आपको अपना एक समय मिल जाता है सेट करने का ऑप्शन। जैसे आप इसे पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको 24 ओवर, 7 डेज, 90 डेज और यहाँ पर ऑफ करने का। अगर आप 24 ओवर सेट करते हैं तो क्या होगा कि अगर आप जिससे जिससे चैटिंग करते हैं, चैटिंग करने के बाद क्या होगा कि आपका जो मैसेज होगा वो 24 घंटे के बाद ऑटोमेटिक डिलीट हो जाता है। इस सेटिंग को आप वहां पर इस्तेमाल करेंगे जैसे अपने गर्लफ्रेंड के साथ या अपने दोस्तों के साथ चैटिंग करते हैं और आप चाहते हैं कि यार हम ये मैसेज को डिलीट करें या ना करें और ये मैसेज हमारा ऑटोमेटिक डिलीट हो जाना चाहिए, तो आप वहां पर ये सेटिंग को यूज करेंगे। जितना समय आप यहाँ पर चूज करेंगे उतने समय के बाद आपका जो मैसेज होगा वो डिलीट हो जाएगा ऑटोमेटिक, आपको डिलीट नहीं करना पड़ेगा। तो हम इसे बंद करके रखते हैं।
उसके बाद ग्रुप मिल जाएगा। ग्रुप का मतलब ये होता है कि जैसे कि आपके फ्रेंड लोग ग्रुप बनाते हैं तो ग्रुप में आपको कौन-कौन ऐड कर सकता है। अगर आप एवरीवन करेंगे तो कोई भी ग्रुप बनाकर आपको ऐड कर सकता है। अगर आपका नंबर उसके पास है तो वो आपको आसानी से ऐड कर लेगा। अगर आप माई कॉन्टेस्ट करेंगे तो इसका मतलब ये हो जाता है कि अगर कोई ग्रुप बनाता है, ग्रुप बनाने वाला अगर आपके कॉन्टेस्ट में सेव है तो वो आपको ऐड कर पाएगा, अन्यथा नहीं ऐड कर पाएगा। और यहाँ पर आपको मिल जाएगा सिर्फ आप एक्सेप्ट करेंगे, यानी कि आप चाहते हैं कि सिर्फ हम जिसे एक्सेप्ट करें सिर्फ वही हमें ग्रुप में ऐड कर पाए। इस सेटिंग का वहाँ पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपके पास बहुत सारे फ्रेंड हैं और वो हर एक रोज़ एक नया ग्रुप बनाते हैं और बार-बार आपको ऐड करते हैं, बार-बार आप बाहर आ जाते हैं, तो वहाँ पर आप एक ट्रिप अप्लाई करेंगे। वहाँ यहाँ पर आप क्या करेंगे कि यहाँ पर आपको उन अपने दोस्तों को सेट कर लेना है जो लोग ग्रुप बनाते ही नहीं है, उन्हें आप सेट करेंगे। सेट करने के बाद यहाँ से आप सही का टिक करेंगे। अब दोस्तों क्या होगा कि यहाँ पर आपका एक पर्सन सेट हो जाएगा। अब दोस्तों क्या होगा कि यहाँ पर आपके सारे के सारे दोस्त आपको ग्रुप में ऐड नहीं कर पाएंगे और आपका बहुत सारा समय बच जाएगा। तो इस सेटिंग को वहां पर यूज किया जाता है। यहाँ पर मिल जाता है live location का ऑप्शन, इस पर क्लिक करके अपनी live location को किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, अपनी लोकेशन की परमिशन को अलाउ करेंगे और आपका लोकेशन आ जाएगा। जिसके साथ शेयर करना चाहते हैं यहाँ से अपनी live location आप शेयर कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। यहाँ पर आपको मिलेगा ब्लॉक कॉन्टैक्ट। अगर आपने किसी को ब्लॉक किया होगा तो वो सारे के सारे ब्लॉक यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे कि आपने किसको किसको ब्लॉक किया है। अगर आप किसी को अनब्लॉक करना चाहते हैं तो उस पर आप टच करेंगे, यहीं पर आपको मिल जाएगा अनब्लॉक, आप इस पर क्लिक कर देंगे, वो आपका अनब्लॉक हो जाएगा। तो यहाँ से आप ब्लॉक किए, किए हुए कॉन्टैक्ट को आप मैनेज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे देखेंगे आपको मिलेगा एक फिंगरप्रिंट लॉक का ऑप्शन। अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट है, अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट दिया गया है, अगर आप लगा के रखते हैं तो यहाँ से आप फिंगरप्रिंट को इनेबल कर सकते हैं अपने WhatsApp के लिए। तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ से क्लिक करने के बाद ये सेटिंग आपको मिलेगा। यहाँ से इस सेटिंग को चालू करिए, अपने फिंगरप्रिंट को स्कैन कर दीजिए। उसके बाद आपका फिंगरप्रिंट स्कैन हो जाएगा और उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए तो आपके WhatsApp में आपका फिंगरप्रिंट लग जाएगा। अब जैसे अपने WhatsApp पर आप यहाँ से बैक आ जाते हैं, बैक आने के बाद फिर अपने WhatsApp को ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर फिंगरप्रिंट देना होगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो ऐसे तरीके से आप अपने WhatsApp के अंदर privacy settings को आप मैनेज कर सकते हैं या उसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इसमें अपडेट होकर होम स्क्रीन पर मिल गया है privacy settings. तो ऐसे तरीके से आप इसे मैनेज कर सकते हैं, आपको पता चल गया होगा और आपको यह वीडियो भी बहुत ही पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो अपने उन प्यारे दोस्तों के साथ शेयर करिए जिनको अभी तक नहीं पता है कि WhatsApp में privacy को मैनेज कैसे किया जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।